हेई, वेलकाम बेक टो अवर चैनेल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात काने वाले हाउ टू रिसेट सावमी डिवाइस यानि कि इस फोन को पूरी तरह से रिसेट कैसे करें मोबाइल को रिसेट बारने से पहले मैं आपको बात दू कि इस फोन में जितने सरे फोटोस, वीडियो, जीमेल अकाउंट, इंपोर्टेंट डिटे वागरा मुझूद है मोबाइल को रिसेट करने से पहले उन सरे डिटा का बैक अप ले लीजिए क्योंकि रिसेट करने के बाद सरे डिटा पार मने लीडि डिलिट हो जाएगा तो इस मोबाइल को रिसेट करने के लिए सबसे पहले आपको फोन के सेडिंग्स में जाना होगा नेक्स्ट एबाउट फोन में जाना है उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है यहां पर आपको दो option दिखाई देगा backup and restore और factory reset backup and restore पर click करके SMS, contact, call history, system app और third party apps का backup ले सकते हैं उसके बाद back आईए next second option factory reset में जाना है factory reset के अंदर आपको कुछ इस तरह के interface देखने के लिए मिलेगा अपके phone में जितने सरे account, contact, photos, videos, apps, etc. सब कुछ delete हो जाएगा तो इस सीच को अब ध्यान रखिए उसके बाद नीचे में erase और data पर click काना है इस पर click करते ही pop आवाएगा backup item first अगर अपने इस phone पर कुछ backup लिया है तो उस data को दूसरे किसी device पर transfer कर दीजिए नई तो सरे data permanently delete हो जाएगा next factory reset पर click करना है अगर आपके phone में MI account login था तो उसका भी password डालना होगा next ok कर देंगे उसके बाद आपको सोचित किया जाएगा कि आपके phone से सरे data delete होने जा रहा है 10 सेकंड का timer खतम होते ही next दबना है आपसे दूबरा पूछ जाएगा कि आपने सापी data का backup लिया है यदि आपका उत्तर हाँ है तो ok पर click करें फिर आपका device reset होना शुरू हो जाएगा जब तक आपका device पूरी तरह से reset ना हो जाए तब तक आप इस phone को चालू या बंद करने का कोशिस ना करें और हो सके तो charger के साथ mobile connect करके रखिए तो दूस्तो इस तरह से आप अपना phone को reset कर सकते है उमीद करते हूँ कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल था तो अमड़े वीडियो देने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया